बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel daily cooking. आज हम बनाएँगे अंदर से चीज़ी और बाहर से फुल क्रिस्पी बेहद मज़ेदार चीज़ी chicken breast. आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए यहाँ पर हमने एक लिया चेस्ट, इसे अच्छे से वॉश कर लिया। अब इसकी हमने सेंटर से कटिंग करनी, कटिंग करके जो इसके नीचे एक्स्ट्रा chicken है ना, इसे हमने उतार देना। इसे ज़ाया नहीं करना, चाहे आप इसे चावलों में डालें या फिर किसी सब्ज़ी में। अब इसी तरह से दूसरी का भी हमने उतार लेना है। ये देखिए इस तरह से। अब एक पीस लेंगे और छुरी जो है वो हमारी तेज़ होनी चाहिए। इसके हमने इस तरीके से पतले पतले से पीस काट लेने हैं। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए इससे ज़्यादा ना पीस मोटा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए, बस यही साइज़ होना चाहिए। इसी तरह से हमने सारे पीस बना लेने। तो देखिए यहाँ पर सारे पीस जो है वो हमने तैयार कर लिए। अब इनके ऊपर हम लगाएँगे क्लीन पेपर। अगर आपके पास है लगा ले, वरना कोई सा भी आप प्लास्टिक जो है वो इसके ऊपर लगा सकते हैं। अब हमने क्या करना कि हमारे पास है ये वाला हैमर, अगर आपके पास है तो ठीक है, वरना कोई ऐसा मसला नहीं है, आप कोई सा बेलन भी ले सकते हैं। हैमर से हमने इसको अच्छे तरीके से ऊपर से प्रेस करना है। तो देखिए प्रेस करने से ये पीस साइज में बहुत बड़े हो गए हैं। ये देखिए इस तरह से, बस इसी तरह से हमने सारे पीसेस को प्रेस कर लेना है। तो देखिए जब हमने इनकी कटिंग की तो ये छोटे छोटे पीस थे, तो प्रेस करने से इनके पीस साइज में कितने बड़े हो गए। अब हम क्लीन पेपर को हटा देंगे। अब इनको हमने हल्का हल्का सा मैरिनेट करना है। तो सबसे पहले इनके ऊपर हम डालेंगे थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च, थोड़ा सा इसके ऊपर हम डालेंगे नमक। ये जो हम चीज़ी chicken breast बना रहे हैं ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता, इनमें बहुत कम मसाले जाते हैं, बिल्कुल ये लाइट होता है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद अच्छी तरह से हमने नमक और मिर्च को मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से पूरे पीस के ऊपर हमने इस तरह से मिक्स करना है। अब इनकी साइड को चेंज करेंगे और इसी तरह से हमने पिसी हुई काली मिर्च डालनी है, थोड़ा सा नमक डालना है। ये देखिए इस तरह से डालने के बाद फिर से इन्हें हमने ऊपर से अच्छी तरह से मिक्स करना है। अब इनके ऊपर हम लगाएँगे बटर। ये घर का बना और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है। बटर हमने एक चाय की चम्मच एक पीस के ऊपर लगाना है और इसी तरह से हमने सारे पीसेस के ऊपर लगाना है। बटर लगाने के बाद हमने अच्छी तरह से पूरे पीस के ऊपर बटर को सेट कर देना है। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए यहाँ पर सारे chicken के पीसेस के ऊपर हमने बटर जो है अच्छी तरह से लगा लिया। अब हमने क्या करना है कि हमारे पास है यहाँ पर ग्रेट की हुई मोज़रेला चीज़, इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते। पत्ते हमने साबुत डालने, काट के नहीं डालने। अच्छे से मिक्स कर लिया हमने इनको। अब हमने क्या करना है कि थोड़ी सी ये मिक्स की हुई चीज़ लेंगे, इसे हमने इस तरह से chicken के ऊपर सेट करना है और इसी तरह से हमने सारे पीसेस के ऊपर चीज़ को रखना है और रखने के बाद फिर हमने पूरे पीस के ऊपर चीज़ को अच्छी तरह से फैला देना है। ये देखिए इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसको हमने बड़े आराम आराम से इस तरह से रैप करना है। रैप हमने लूज नहीं करना, टाइटली रैप करना है। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है। बस इसी तरह से हमने सारे पीसेस को अच्छी तरह से टाइटली जो है वो रैप कर लेना है।
तो देखिए सारे पीसेस को हमने रैप कर लिया। अब इनकी कोटिंग तैयार करेंगे तो प्लेट में हम करेंगे एक खाने का चम्मच मोजरेला चीज़ ग्रेट। तो ग्रेट हमने फुल बारीक करना, मोटे वाला ग्रेट नहीं करना। ये देखिए इस तरह से। अब इसके अंदर हम डालेंगे तीन से चार खाने के चम्मच ब्रेड क्रम्स। अब इन दोनों चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से। तो कोटिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब एक पीस लेंगे, इसे हमने सबसे पहले अंडे में डिप करना है। दो अंडों को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया था। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे ब्रेड क्रम्स। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए ये वाला पीस हमारा रेडी हो चुका है। इसे हम रखेंगे बेकिंग ट्रे में। तो बेकिंग ट्रे में हमने थोड़ा सा ऑयल डाल के अच्छी तरह से इसे ग्रीस कर लिया था। बस इसी तरह से हमने सारे पीसेस को रेडी कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर सारे पीस हमारे रेडी हो चुके हैं। अब इन्हें हम बेक करेंगे कढ़ाई में। तो कढ़ाई को हमने चार मिनट पहले दरमियानी आंच पे प्री हीट होने के लिए छोड़ दिया था। तो देखिए कढ़ाई हमारी फुल प्री हीट हो चुकी है। तो अब इसके अंदर हम रखेंगे अपनी बेकिंग ट्रे, ऊपर से कवर करेंगे और बिल्कुल हल्की आंच पे इसे हमने 45 मिनट के लिए बेक करना है। 45 मिनट में ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो देखिए 45 मिनट हो चुके हैं। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की चीज़ी chicken breast जो है वो फुल बेक हो चुकी है। अब इसे हम डिश आउट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितनी कलरफुल लग रही है। ऊपर से तो इतनी ये ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बेहद चीज़ी चीज़ी है। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब इसकी हम कटिंग करके देखते हैं कि अंदर से किस तरह की बनी। ये इतने मज़े के बनते हैं ना, आप इसे शाम की चाय के साथ खाएंगे तो आपको बेहद मज़ा आएगा। तो देखें ये अंदर से फुल पका और कितना चीज़ी चीज़ी और बाहर से फुल क्रिस्पी है। आपने इसे ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।